बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। प्रथम लागू दो चरण को, धनिए ना छुड़ायो खिन। लांक तली लालेड़ियाँ मेरे जीव के ही जीवन। इन चरण तले पड़ी रहूँ, धनी नजरी खोलो भातूं। पल न वालूं निरखूं नेतरे, मेरे जीव के ही जीवन, मेरे जीव के ही जीवन। आशिक निहारे नजरों, माशूक बैठो रोए। हेडी कड़े उल्टी, आशिक से ना होए, आशिक से ना होए। आशिक निहारे नजरों। प्रणाम संदेशा जी। ये चौपाई सिंधी ग्रंथ की, सिंधी ग्रंथ में सात प्रकरण पच्चीसवीं चौपाई। इसका शीर्षक है झगड़े जो प्रकरण, झगड़े का प्रकरण। सिंधी वाणी जिसमें प्रेम, आनंद, विरह, एकत्व, निस्बत कि ये सब बातों की पहचान कराने वाली सिंधी वाणी। सिंधी वाणी से पहले खिलवत, परिक्रमा, सागर और सिंगार की वाणी जो हमें मिली, ये चारों किताबों का उपसंहार है। हमने अपनी निस्बत को कितना जाना, कितना पहचाना, हमने अपनी धनी की उस मार्फत को कितना जाना, कितना पहचाना, हमारे अंदर कितना इश्क है, कितना दर्द है, कितना विरह है।
इस प्रकरण के अंदर इंद्रावती जी की आत्म अपने धनी के साथ कैसे प्यार भरी नोक झोंक करती है। दुनिया के जितने भी भगवान हैं, जितने भी भक्त हैं, वो अपने भगवान के आगे कैसे मनते मानते हैं, किस तरह से करुणा में विनती करते हैं। आपने देखा होगा जो भक्त हैं वो अपने भगवान को मनाने के लिए, उनसे अपनी इच्छा की पूर्ति करने के लिए कितनी तपस्या करते हैं। आप द्वारकापुरी की तरफ चले जाइए, कहाँ से अहमदाबाद से चलते हैं, कहाँ कहाँ से चलते हैं, पैदल चल करके वो द्वारकापुरी में पहुंचते हैं। यहाँ तक कि मैंने देखा कैसे वो लेट लेट करके चलते हैं, जबकि ऊपर से इतनी गर्मी पड़ रही होती है। उनके अंदर कितनी करुणा होती है, दीनता होती है। लेकिन परम धाम की आत्माएं अपने धनी के साथ ये प्रकरण कह रहा है, झगड़े जो प्रकरण झगड़ा भी करती है। झगड़ा कब करेंगी? यदि उनको अपनी निस्बत की पहचान हो जाएगी। जब तक हमारे, हमारे हमें निस्बत की पहचान नहीं होती, तब तक बहुत से सुंदर साथ को हमने क्या देखा कि वो दास भक्ति में ही डूबे रहते हैं। अपने आप को दासी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मैं हूं दासी, जन्मों की प्यासी, तुम हो मेरे भरतार। क्या हम दासी हैं? इसका मतलब हमने सिर्फ वाणी का पाठन किया, उसका मंथन नहीं किया। यदि उस वाणी का मंथन करते, उसको अपनी जीवन में उसको आत्मसात कर लेते, रहनी में उतर जाते, तो हमें उसे इस निस्बत की पहचान हो जाती। और यही निस्बत की पहचान इंद्रावती जी की आत्म हमें करवा रही है कि तुमने भी अपनी उस निस्बत को कितना पहचाना। सिंधी की वाणी का अवतरण जो हुआ, उसमें एक कथानक जो है, कथा जो है, उसके लिए बहुत प्रसिद्ध है। कहा जाता है कि एक राजा था, उसके ऊपर पड़ोसी राजा ने आक्रमण कर दिया। लेकिन राजा जो था लड़ने के लिए निष्क्रिय हो गया। उसने सोचा कि मैं नहीं लड़ाई करूंगा। लेकिन जो उसकी रानी थी उसने अपने राजा का भेष धारण किया और लड़ने सेना को लेकर के उसने राजा के ऊपर चढ़ाई कर दी, उसका पूरी तरह से मुकाबला किया और वो जीत गई। उनके राजा की कन्या को ब्याह करके, कन्या को लेकर के अपने राज्य में आई। रानी को इतना जोश चढ़ा, उसने और ग्यारह राज्यों के ऊपर भी हमला बोल दिया और सबको जीत लिया और सब कन्याओं को लेकर के जब वो वापस लौटी, क्योंकि उसने तो राजा का वेश धारण किया हुआ था, अब सभी कन्याएं उनको शादी के लिए, पानी ग्रहण के लिए कहने लगी कि आप हमसे पानी ग्रहण कीजिए। लेकिन जो रानी थी उसने सोचा मैं तो रानी हूं। उसने राजा को कहा कि ये काम तो आपका है, आप ही इनके साथ पानी ग्रहण कर सकते हैं, आपको मालूम है मैं तो आपकी महारानी हूं। इसी तरह से ही ये जो बारह कन्याओं का दृष्टांत दिया गया है, ये किसके लिए है? बारह हजार आत्माओं के लिए। बारह हजार आत्माएं जो हैं, इंद्रावती जी की आत्म जिसके अंदर पांचों शक्तियां विराजमान हैं, जिन्हें सब शोभा तो दी गई, पर वो क्या कह रही है कि हे धनी, ये जो मेरी रूहें, आपकी रूहें हैं, ये आत्माएं हैं, जो मेरी सखियां हैं, ये अब सब कुछ मुझे ही मान रही हैं, लेकिन आप इनको इनका अधिकार, इनका प्यार तो आप ही दे सकते हैं, क्योंकि मूल स्वरूप के बिना कोई भी ये प्रेम दे नहीं सकता। अब इंद्रावती जी की आत्मा जो है अपने धनी को किस तरह से प्रेम के साथ उनको अपने अधिकारों के लिए कह रही है कि आप जो हमारा अधिकार है वो हमें दीजिए। इंद्रावती जी की आत्मा जो है वो सभी आत्माओं की तरफ से वादी बनी है और राज्य को प्रतिवादी बनाया है। और न्यायाधीश भी किसको बनाया है? राज्य को। और संविधान क्या है? ये तारतम-वाणी। वो कह रही है कि अब हमने तारतम-वाणी के द्वारा इसका मंथन किया, इसको आत्मसात किया, तो हमें हमें अरी निस्बत की पहचान हो गई। और अब हमें हमारा अधिकार क्या है? आप हमें अपना दर्शन दीजिए, आप हमें अपना दिल दीजिए और आप हमारे साथ प्रेम भरी मीठी मीठी बातें कीजिए।
और क्या कह रही है कि ये जो बारह हजार आत्माएं जो मेरी सखियां हैं, अब वो इस माया के खेल में आई हैं और माया में खेल में आकर के वो अब आपका प्यार चाहती हैं। आप उनका इश्क दीजिए जो उनका अधिकार है। इसमें झगड़े के प्रकरण में कह रही है कि मैं, मुझे हमारा इश्क चाहिए, लेकिन आगे एक प्रकरण है जिसमें आशिकों का गुनाह क्या है। आशिकों के गुनाह में वो कह रही है कि इश्क मांगू तो गुनाह, तो इसका मतलब ये है कि इस वाणी में विरोधाभास है। नहीं सुनते साची, कहीं भी वाणी में विरोधाभास नहीं है। सिर्फ इसका सामंजस्य हमें बनाना होगा कि किस प्रकरण में किस बात के लिए कहां पर क्या कहा जा रहा है। जब तक हम इस बात को नहीं समझेंगे तो सिंधी वाणी में जैसे कि इंद्रावती जी की आत्मा कह रही है कि आप हमें अपना इश्क दीजिए, तो कुछ सुंदर साथ ये भाव बना लेते हैं कि क्या इंद्रावती जी को अभी तक दर्शन नहीं हुए, हफ्सा में उनको दीदार नहीं हो चुके क्या, वाणी का अवतरण उनके द्वारा नहीं हुआ? जब युगल स्वरूप उनके हृदय में विराजमान हो गए तो युगल स्वरूप के द्वारा ही उस वाणी का अवतरण उनके अंदर से हो रहा है। लेकिन हम समझ नहीं पाते। जैसे कि <clears throat> एक बात है जिसमें कहा गया हरि ने हरि को देखा, हरि गया हरि के पास, हरि गया हरि में, हरि भया उदास। एक ही बात हरि है, हरि ने हरि को देखा, सांप ने मेंढक को देखा, और सांप किसके पास गया? मेंढक के पास गया, और मेंढक किसमें चला गया? पानी के अंदर। और वही हरि जो है यानी कि सांप जो है वो उदास हो गया। अगर एक ही हरि का मायना सांप लेंगे या मेंढक लेंगे तो नहीं चलेगा। हरि को हम सिर्फ कहें कि वो विष्णु भगवान के लिए कहा गया तो ऐसा भी नहीं चलेगा। इसी तरह से ही वाणी के अंदर कहा गया, मांगत हूं मेरे दुल्हा मन कर करूं वचन, ए जिन तुम खाली करो मैं अर्ज करूं दुल्हा। इसमें मांगा जा रहा है, मांगने की बात है, हम मांग सकते हैं, लेकिन इसको मांगने के लिए हमें अपनी निस्बत को जानना होगा, हमें अपनी उस वाहिदत को जानना होगा, तभी हम मांग सकते हैं।
यदि हमने अपनी निस्बत को नहीं जाना तो हम कहेंगे हम तो दासी हैं, हम उनसे कैसे मांग सकते हैं? नहीं, हम मांग सकते हैं। इसमें जो बात मांगने की है, ये देखना होगा कि हमारा प्रेम का स्तर वो कितना है। एक होता है ज्ञान के द्वारा मांगना, एक होता है प्रेम के द्वारा मांगना, और आनंद में डूब करके किस स्थिति में आप क्या मांग रहे हो। जैसे कि रास जब खेली गई वृंदावन के अंदर, तो जब ब्रिज के अंदर भी जब कभी राधा जी रूठ जाती हैं तो श्री कृष्ण जी उनको बड़े प्रेम के साथ मनाते हैं, उनके पांव भी पड़ जाते हैं। रास जब हो रही थी तो सखियों के पायल गिर गई तो उन्होंने पायल पहना दी, साड़ी का पल्लू गिर गया तो साड़ी का पल्लू ठीक कर दिया, फूल गिर गया तो फूल लगा दिया। यदि हम ज्ञान की दृष्टि से देखें तो ये गलत लगता है, लेकिन प्रेम के अंदर सब जायज है। प्रेम में ना सता होती है ना साहिबी होती है। प्रेम की गरिमा जो है उसमें कुछ भी हो पाना सरल है, सब कुछ हो सकता है, अनिवार्य है। हकीकत की लीला यहाँ पर चल रही है, परम धाम में भी हकीकत की ही लीला होती है और यहाँ पर भी हकीकत की लीला ही हो रही है। हकीकत में राजी भी हैं, श्यामा जी भी हैं, सखियां भी हैं। और यदि सखियां जो हैं परम धाम की आत्माएं जो हैं यहाँ पर हैं, अगर वो यहाँ आकर के अपने इश्क को नहीं मांगती तो ये जागनी की लीला यहाँ पर नहीं हो सकती। हम कहें कि हम मांगना जो है वो गुनाह है, हम नहीं मांगेंगे, तो ये कैसे हो सकता है? मार्फत की लीला होती है, मार्फत से ही इश्क हकीकत की लीला चलती है। हकीकत की लीला में सब कुछ जायज है, लेकिन जब मार्फत की लीला हो रही होती है, मार्फत के अंदर जब किसी की स्थिति उस मार्फत में पहुंच जाती है तो मार्फत में ना निस्बत होती है, ना वाहिदत होती है, ना खिलवत। वो क्या है, उस मार्फत की स्थिति में जब रूह पहुंच जाती है तो कौन किससे मांगेगा? ना आशिक है ना माशूक है।
इसलिए कोई भी मांगेगा नहीं। उस स्थिति में, मार्फत की स्थिति में यदि कोई मांगता है तो वो गलत है। और यहाँ पर भी मांगने के लिए यदि हम उस परम धाम का प्रेम मांगते हैं, इश्क मांगते हैं, तो इसमें कोई भी गुनाह नहीं है। हाँ, गुनाह तब लगेगा यदि हम कहें कि हमें क्या चाहिए, हम विधायक बनना चाहते हैं, हम बहुत बड़े ऑफिसर बनना चाहते हैं, लौकिक इच्छा रखेंगे तो धनी भी कहते हैं कि वो इच्छा कभी भी हमारी पूरी हो सकती नहीं। जैसे कि आपने बीतक में भी सुना, इब्राहिम जब वो टीका कर रहा था तो उन, उसमें लिखा हुआ था कि मोमनों की दुआ जो है वो अर्श अज़ीम तक नहीं पहुंचती। तो उसने अपनी बात को ही काट, इस बात को काट दिया कि ये बात गलत है, किसी अनजान इंसान ने इस पर हस्ताक्षर कर दिए हैं और ये गलत है। तो श्री जी साहब ने क्या कहा था कि ये गलत नहीं है, तुम मोमनों की रुतबे को नहीं समझ सकते कि मोमनों की पहुंच कहाँ तक है। राजी जो है मोमनों की दुनियावी इच्छा को भले ही पूरा ना करें, लेकिन जो हमारी इच्छा हो प्रेम की, तो वो हमारी इच्छा पूर्ण अवश्य ही करेंगे। तहकीक अरज पहुंचे है जो भेजिए पाक दिल। हमारी अर्जी कैसी होनी चाहिए, वो हम पढ़ते भी हैं। मोमनों की जो अर्जी जब बोलते हैं तो उसमें लिखा है कि मोमनों की जो असल अर्जी है वो पहुंचती है। मोमिन अर्ज करत है, जब अर्जी करते हैं तो उसमें लिखा है वाणी जो मकबूल, ये जो इच्छा है वो मोमनों की पूरी होती है। इसी तरह से इंद्रावती जी की आत्म जो है अब कह रही है कि आशिक निहाड़े नजरों। आशिक किसे कहा गया? आशिक वो जो अपनी माशूक के ऊपर अपना सब कुछ समर्पित कर दे, अपने लिए कुछ भी रखे नहीं, उसे ही आशिक कहा जाता है। और माशूक किसे कहा जाता है? जिसको वो प्यार करता है वो माशूक है। यहां पर जो बात कही गई है आशिक निहाड़े नजरों, आशिक जो कौन है? राजी, वो हमारे आशिक हैं। अब वो कह रही है कि हम परम धाम की आत्माएं जो इस माया के खेल में आई हैं, हमने ठीक है कि अर्श परम धाम में इश्क रब्त किया था, इश्क रब्त करने के कारण हम इस माया के संसार में आ गई, लेकिन इश्क किसने करवाया? क्या इश्क हमने किया? ना मांगया ना दिल उपजया, हक्के दिखाया ए।
धनी ने ही अपना इश्क देने के लिए, अपना स्नेह देने के लिए तो मांगिया खेल जुदाईगी का देने अपना इश्क स्नेह। हमने नहीं मांगा। हे राजी, आप तो हमारे आशिक कहलाते हो। आप हमारे कौन हो? आशिक हो। आशिक, क्योंकि वाणी भी क्या कह रही है? आशिक मेरा नाम, रूह अल्लाह आशिक मेरा नाम, इश्क मेरा रूहन सो, मेरा उम्मत में आराम। अगर आप हमारे आशिक हो, आपने हमें इस माया के खेल में भेज दिया, यहां पर आकर के ऐसी माया की बुद्धि दे दी, सपन की बुद्धि दे दी, अब जो वो इश्क हमारा था वो अब हमारे पास नहीं रहा। अब वो हमारा जब इश्क हमारे पास नहीं, लेकिन आप देखिए हमारे दिल में आपके लिए प्रेम है, आपके लिए दर्द है, और हम आपका दीदार भी करना चाहती हैं। आप कैसे आशिक हो जो हमें यहाँ पर रोते हुए देख रहे हैं? आप क्या दुख के दातार हो? सदा सुखदाता धाम धनी, अंगना तेरी जोड़, जानो संबंध कबू ना हो तो ऐसो दियो बिछो। आप तो सुख के देने वाले हो, और हम कौन है? आपकी अंगनाएं हैं। हम आपकी कोई अंश नहीं है। जीव Adi-Narayan के जो है वो अंश हैं, हम तो आपके तन हैं। आपने वाणी में कहा, रूहो तुम मेरे तन हो, तुम सो इश्क जो मेरे दिल, एक क्यों कर पाओ बका मैंने, जो शहूर करो सब मेरे। अगर हम आपके तन हैं तो आप हमें अपना दीदार दीजिए। हम तो धनी आपके चरणों में बैठे हुए हैं। हम कहां पर हैं? आपके चरणों में। हमारे मूल तन कहाँ हैं? आपके चरणों में। जब हमारे मूल तन आपके चरणों में हैं तो उनकी नजर जो है वो क्या है? आत्मा, जो इस संसार में आ गई है। और आप हम आए, हमारे ऊपर आपने क्या डाल दिया? हमारी पारात्म के ऊपर भी फरामोशी का पर्दा डाल दिया। और इस फरामोशी का पर्दा आपने ऐसा डाला, अगर हम आप चाहें तो आपको नहीं दे सकती, क्योंकि हमारी नजर जो है इस माया के खेल में आ चुकी है। कहा मैं तो सूती नींद में, पर तुम बैठे हो जागृत, खेल भी तुम दिखावत, मेरा बल ना चले कछु इत। हम तो यहाँ पर नींद की अवस्था में हैं, फरामोशी में हैं, पर आप तो जागृत हो। यदि आप जागृत हो तो आप हमें यहाँ पर दुखी कैसे देख सकते हैं?
हमारे मूल तन जो हैं आपके चरणों में है। हमारे मूल तन की नजर जो है इस माया के संसार के अंदर है। इसी कारण से ही हमारा जो दिल है इस माया के संसार में आ चुका है। जो दिल है वो क्या देख रहा है? इस माया के खेल को देख रहा है, इस दुख को देख रहा है। आकार को कभी भी दुख नहीं होता। दुख किसे होता है? दिल को। और दिल को भी क्या, जो आकार है परम धाम में हमारे मूल तन है, दिल भी भले वहां पर है, पर उसकी जो नजर है वो इस माया के संसार में आ चुकी है। तभी तो कहा, दुखड़ा ना देखे आकार, दुख देखे असन। हमारा जो शरीर है, मूल तन है, वो आपके चरणों में है, उसको तो कोई भी दुख नहीं है। लेकिन उसके अंदर जो हमारा दिल है, उसकी जो तरंगे हैं, उसकी जो सुरता है, वो इस माया के संसार में आ चुकी है। और इस माया के संसार में आकर के अब क्या देख रही है? इस माया के खेल को, दुखों को देख रही है। और वो आपके दीदार ना मिलने के कारण भी बहुत दुखी हो रही है। हर पल वो चाहती है कि वो मुझे क्या मिले, मेरे धनी का दीदार मिले। क्योंकि हम, हम चाह, हम मानते हैं कि आज हमारे अंदर इश्क वो नहीं है, और वो इश्क जब तक आप देंगे नहीं, हमें मिलने वाला भी नहीं है। इश्क जो है वो तो आपके हाथ में, इलम भी आपके हाथ में, और इश्क भी। और इश्क जब तक हमारे अंदर आता नहीं तो आप कहते हैं कि दीदार हो नहीं सकता। तो इश्क भी किसको देखना देना पड़ेगा? आपको ही देना पड़ेगा। आपको हमारे इस दिल के बारे में सोचना चाहिए। जैसे कि हम कभी रात को सपना देखते हैं, हमारा दिल भी वही होता है, मन भी वही होता है, लेकिन मन की तरंगे जब किसी ऐसे भयानक सीन को देखती हैं तो हम कितना डर जाते हैं, कितना दुखी हो जाते हैं। इसी तरह से ही हमारा जो दिल है इस माया में आकर के इस संसार को देख रहा है। इस संसार में सुख है, दुख है, मान है, अपमान है, विजय है, पराजय है, ना जाने यहाँ पर कितने कितने दुख हैं। इन दुखों को देख करके आत्म जो है वो देख रही है, लेकिन उसकी जो सुरता है इस माया के संसार में पूरे इन बातों का अनुभव तो कर रही है, इस बात का ज्ञान तो आपको होना चाहिए। क्या वे अपनी आत्माओं को दुखी देखना चाहते? आप एक बात बताइए, आत्मा कह रही है कि हे धनी, हमारे अंदर इतना विरह है, इतना दर्द है, तो आपके अंदर तो हमसे कई गुना ज्यादा विरह होना चाहिए।
क्या आपको हमसे मिलने की कोई चाहना पैदा नहीं होती? आप हमारे विरहा को कैसे देख रहे हैं, हमें दुखी कैसे होते हुए देख रहे हैं? आप तो हमें हमारे कौन कहला रहे हो? आशिक कहला रहे हो। कोई आशिक ऐसा हो सकता है कि जो अपनी आत्मा को, अपनी प्रियतमा को दुखी देख सके? दुनिया के आशिकों को भी हमने देखा। कौन? ससी पुन्नू, हीर रांझा। ससी पुन्नू का भी आपने किस्सा सुना, लैला मजनू का भी किस्सा सुना। लैला जो है उसका जो आशिक कौन है? मजनू। मजनू जो है इतना उसके प्रेम में अंधा हो जाता है कि वो सारा दिन क्या कहता है, लैला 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 करके ही घूमता रहता है। एक बार जब मजनू के पैर में चोट लग जाती है तो उसको वैद्य जी को बुलाया जाता है। वो उसको चाकू के साथ उसके अंदर जो एक बहुत सी कील सी चुभ गई थी उसको निकालना चाहता है। तो वो कहता है कि आप इसको, इस औजार को मेरे पाँव में नहीं लगा सकते। उन्होंने कहा कि मजनू तू तो बिल्कुल भी डरता नहीं है, तू इतने भयानक जंगलों में घूमता रहता है, लैला लैला करता रहता है, इतने शेर भी होते हैं तो अब भी तुझे डर नहीं लगता, लेकिन इतने छोटे से चाकू से तुम्हें इतना डर क्यों लग रहा है, इतने नस्तर से तुझे डर क्यों लग रहा है? उन्होंने कहा इस, इस नस्तर से मुझे डर नहीं लग रहा, मुझे डर किस बात का लग रहा है कि मेरे रोम रोम में कौन समाया हुआ है, मेरी लैला समाई हुई है, और ये दुख किसको होगा, मेरी लैला को होगा। इसलिए मैं ये ऑपरेशन जो है आपसे करवाना नहीं चाहता। यदि दुनिया के आशिक अपनी माशूक को दुखी होते नहीं दे सकते तो हे धनी तुम तो सर्वशक्तिमान हो, तुम सर्व सुख देने वाले हो, सुख के निधान हो, तो आप हमें दुखी कैसे देख सकते हो? आपने तो हमें क्या बना दिया यहाँ पर आकर के, दोषी बना दिया। खेल मांगने का दोष हमारे ऊपर ही लगा दिया। क्या हम दोषी हैं? यदि हम दोषी हैं तो हम आपको भी निर्दोष नहीं कह सकते। ये खेल मांगने का जो है गुनाह आपने किया है, ये खेल में भी आपने ही हमें भेजा है। ये प्यार भरी नोकझोंक में और क्या कह रही है? हे धनी एक बात बताइए, आप परम धाम में बैठे हुए हो, आप बताइए कि आपका दिन कैसे बीतता है, आपका रात जो है वो कैसे बीतती है?
आप अकेले परम धाम में हो, हमारी सुरता तो इस माया के खेल में। किन विध जावे एकले, किन विध जावे रात, किन विध बसो तुम अर्श में, वो कहाँ गई मूल बात। हे धनी, आप हमें बताइए, आपका दिन वहां पर कैसे बीतता है, रात कैसे बीतती है? आप तो क्या कहते थे, मैं रह ना सकूं रूहों बिन, रूहें रह ना सके मुझ बिन, जब याद आए वाको तो सहे ना बिछोहा खीन। हे धनी, आप हमें बताइए, हम तो यहाँ पर माया के खेल में हमारी सुरता आई हुई है। आप सर्वशक्तिमान हो, अगर आप सर्वशक्तिमान हो तो आप हमें अपना वो प्यार दे करके हमें सराबोर कर दीजिए, हमें वो अपना नूरी दीदार दीजिए। हम जब तक आप कहते हो कि हमें दीदार नहीं होगा, हमें हमारी आत्म जागृति हम कैसे कह सकते हैं कि हम यहाँ पर जागृत हो चुके हैं? हम यहाँ पर जागृत तभी माने जाएंगे जब हम हमारे धनी का दीदार हो जाएगा। धनी के दीदार के बिना हम कहें कि हम परम धाम में अपने धनी के सामने मुख ऊंचा कर सकेंगे? कभी भी हो सकता नहीं। हम कैसे मुख ऊंचा करके अपनी बात कर सकेंगे? और ये काम कौन कर सकते हैं? आप ही कर सकते हैं। आप, हमने तो अपने विरहा इंद्रावती जी की आत्म बहुत ही प्यारे ढंग से एक बात कह रही है, हे धनी, आपने, हम यहाँ पर आकर के माया का तन धारण कर लिया, माया का तन धारण कर लिया, और ये जो तन है आपके प्रेम में, विरहा में, कभी तो ये बूढ़ा जवान था, अब जवानी से भी इसको इतना तप किया, इतना आपके विरहा में डूबे कि सिर भी क्या है, नारियल की भांति हो गया, हड्डियों का ढांचा बन गया, जर्जर हो गया। आप तो नूरी तन वाले हैं, आपका तन कौन सा है? नूरी तन है। आप अगर चाहो भी तो हमारे प्रेम के अंदर आकर के आप उस नूरी तन को जर्जर नहीं कर सकते। इस कारण से हम कह सकते हैं कि हे धनी, हम यहाँ पर भी जीत गए। आपने देखा होगा राम रतन दास महाराज जी, राम रतन दास महाराज जी ने कितनी तप किया उस धनी को पाने के लिए। अपने शरीर को कैसे कर दिया उन्होंने, हड्डियों का ढांचा बना दिया। कई कई दिन तक उन्होंने भोजन नहीं किया। पांच दिन के अंदर एक फल खाते थे। तो वो जिन्होंने इतना तप किया, कसनी की कई कसौटी करी दुल्हन, सो भी वास्ते हम सही हैं। उन्होंने भी कितनी कसौटी करके हमें दिखाई। और इंद्रावती जी की आत्म भी कह रही है कि मैंने भी कितनी कसौटी करी और उस कसौटी के द्वारा मैंने आपको पाया। अब वो कह रही है कि आप इस तरह से हार गए और हम यहाँ पर जीत गए। हमें भी उस स्थिति में अपने आप को पहुंचाना होगा। हमें अपनी निस्बत को जानना होगा। जब तक हम अपनी निस्बत को नहीं जान जाते, हम अपने धनी के साथ उस निस्बत का दावा लेकर के बात नहीं कर सकते। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हम कुछ भी नहीं करते। हमें धनी को कैसे रिझाना होगा, हमें कैसे चितवन करनी होगी, चितवन के द्वारा हम अपने धनी को पा सकते हैं, रिझा सकते हैं। तब हम भी कहेंगे, हे धनी, आपने तो हमें शेर सूत काटने के लिए भेजा था और हम शेर नहीं बल्कि सवा शेर सूत काट करके लाए हैं। हमें धनी के सामने नजर उठा करके तभी देख सकेंगे। हमें वहां जाकर के ऐसा ना हो कि हमारा सिर नीचा हो जाए। हमें नीचा सिर करके नहीं जाना। हम उस वाहिदत को पहचाने, इस परम धाम की वाहिदत को पहचाने, वो प्रेम अपने हृदय में लाएं, वो दर्द हमारे हृदय में लाएं। तभी तो इंद्रावती जी की आत्म कह रही है, प्रेम इश्क दर्द तुम्हारा, मैं फेर फेर मांगूं फेर, प्यारी मिलूं प्यारे पीयूषों, प्यारी महामती कहे बेर बेर। सिंधी की वाणी जो है हमें उस विरह की तरफ लेकर के जा रही है, उस प्रेम की तरफ लेकर के जा रही है, उस आनंद में डुबो रही है और उस निस्बत की पहचान करवा रही है, ताकि हम भी सुंदर साथ उसी रास्ते पर चले। तभी तो उन्होंने कहा कि मैं उस वशीकरण मंत्र को जानती हूँ, तुम भी उस वशीकरण मंत्र को सीख लो यदि आप अपने धनी को पाना चाहते हो। इंद्रावती जी की आत्म को राजी कह रहे हैं कि हे इंद्रावती जी की आत्म, तुम अकेली आ जाओ, पर इंद्रावती जी की आत्म कह रही है कि ये आपका प्रेम का जो प्याला है वो मुझे मीठा नहीं लगता। क्यों मीठा नहीं लगता? जब तक मेरी जो ये बारह हजार आत्माएं हैं, जब तक आप इनको अपना प्रेम नहीं दे देंगे, जब तक आप इनको अपना दीदार नहीं दे देंगे, ये प्याला मैं पीने वाली नहीं हूं। तो क्या हम उस अपने वायदे को निभा रहे हैं? क्या जो हमने परम धाम में वायदा किया था उस वायदे को यहाँ पूरा कर रहे हैं? नहीं, हम ना स्वयं जाग रहे हैं और ना दूसरों को भी जागृत कर रहे हैं। जैसे कि आपने पीछे भी चर्चा में सुना, सेर सूत तो काटना है, सवा सेर सूत कैसे काटेंगे? यदि हम दूसरों को भी जागृत करेंगे, जो आपको धनी ने दिया, जो ज्ञान आपको धनी ने दिया, उस ज्ञान को दूसरों तक भी पहुंचाएं, उस प्रेम के रास्ते पर स्वयं चलें, पहले प्रेम के रास्ते पर स्वयं चलें, उस रहनी को अपने जीवन में उतारें और सभी के साथ उस प्रेम को बांटें, उस सुंदर साथ को जिन्हें अभी तक अपनी पहचान भी नहीं हुई, धनी की पहचान भी नहीं हुई, उनको भी धनी की पहचान कराएं, उस प्रेम के रास्ते पर चलाएं, उस एकत्व की, उस एक दिली को हम यहाँ पर कुछ तो दर्शा सकते हैं यदि हम इस वाणी के अनुसार चलते हैं। सिंधी की वाणी, इंद्रावती जी की आत्म जिस तरह से सबको जगा रही है, तो हमें भी सबको जगाना होगा। तुम कहियो अपने साथ को, जो तुझे खुले वचन, सुध तो नहीं कछु साथ को, तो भी अपने सजन। इन्हीं वचनों के साथ मैं अपने प्रवचन को समाप्त करती हूँ। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।